ये देखिए जनाब, ये जो मट्टी है, ये इसमें सौ बाल्टी अंकल बता रहे कि सौ बाल्टी पानी पड़ता है, तब जा कर के ये कहीं ना कहीं बनता है। तो फिर ये पानी कहाँ से लाते हैं? आप जो है अंकल मतलब बताइए, ये ईंट तैयार करके लोगों को मकान दिला देते हैं, लोग एसी लगाते हैं, पंखा लगाते हैं, लेकिन आप खुद ही झोपड़ी में रहते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ जब
मैं एक भट्टे पे हूँ और इस भट्टे पे मैं देखने की कोशिश करता हूँ कि इस ईंट को कैसे तैयार किया जाता है। आज हमारे साथ एक चचा हैं जो बहुत मेहनत कर रहे हैं। हम हमारी गुज़र यहाँ से हो रही थी, मुझे लगा कि यहाँ पे थोड़ा सा बातचीत करना चाहिए था। और देखिए यहाँ पे किस तरीके से ये बालू लिया गया, फिर बालू को गिरा करके ये मट्टी और मट्टी को फिर उसमें डाला जाएगा। और ये देखिए इसके बाद फिर इसका यहाँ पे उलट दिया जाता है। ये देखिए ये प्रोसेस है, इसके बाद क्या होगा मुझे तो नहीं पता है, लेकिन चचा से हम बातचीत करेंगे। चचा अगर आप बात करने में कंफर्ट हो बात करेंगे। बताइए आपका नाम क्या है?
काशी।
ये आप जो करते हैं कितने सालों से करते हैं?
हो गया चालीस साल।
चालीस साल से ये करते हैं।
हाँ।
क्या सिस्टम है इसको पैसे वैसे का?
सात सौ रुपये हज़ार है।
सात सौ रुपये?
हज़ार।
मतलब एक हज़ार ईंट तैयार कर देंगे तो सात सौ रुपये मिलेगा।
बस सात सौ मिलेगा।
अच्छा, तो ये मट्टी उट्टी आप ही तैयार करते हैं?
हाँ।
अच्छा, ये इतना मेहनत कर रहे हैं, इतनी कड़ी धूप है, ये बदन वदन पूरा जल उल गया है, ये जो बनियान पहने पीछे से पूरा फटा हुआ है।
हम लोग करते हैं। हाँ हाँ।
ये बच्चे भी हैं आपके?
हाँ।
अच्छा, तो वो लोग मना नहीं करते हैं कि ये मत कीजिए?
अरे भाई तो क्या खाएँगे हम? नहीं करेंगे।
पढ़ाते वढ़ाते हैं कि नहीं? बच्चे नहीं पढ़ते हैं?
नहीं।
क्या है नहीं पढ़ते हैं?
अरे भाई वो जो है आदमी ठीक नहीं है, लड़का हमारा एक तो है ठीक नहीं।
ठीक नहीं है, बात नहीं मानता है।
वो पगला है।
हम्म तो आप मतलब आप ही को कमा कर खिलाना पड़ता है।
हम्म। बस बस बस।
जो लोग पढ़ते नहीं, जो बच्चे पढ़ते नहीं, उनके लिए आप क्या कहेंगे?
ओहो भाई ओकरा जो जो है हम कहत नहीं पढ़ और लिखा जात का कोई मारल नहीं जाइए।
हम्म ज़रूरत पड़ेगी तो मारेंगे भी ना।
वो ठीक बा कोई हम तो बोरियार बा तो ना मार दी।
अच्छा, ऐसा भी है। देखिए वक्त जब गुजरता है ना तो पेरेंट्स भी डरने लगते हैं बच्चों से, टीचर भी डरने लगते हैं बच्चों से, क्या पता कहीं वार न कर दे।
हाँ।
तो ये देखिए चचा बहुत मल हमारी गुजर हो रही थी, मुझे लगा कि चचा से बातचीत करनी चाहिए, यहाँ पे जाना चाहिए। देखिए ये इनके जो पीठ पे जो ये बनियान पहने हुए चचा पूरी तरीके से झड़ चुका है, लेकिन क्या बताएं बच्चों का बच्चे का कोई सपोर्ट नहीं है। कहते हैं ना कि जब बच्चा सपोर्ट नहीं करता है तो पेरेंट्स किसी लायक के नहीं रहते हैं। तो यही हाल है, चचा इतनी उम्र में भी अ, कमा करके बच्चों को खिला रहे हैं और घर संभाल रहे हैं। ये देखिए पीछे से अगर आप देखें तो इनका जो है बनियान पूरी तरीके से झड़ चुका है। चचा ये बताइए, चुन रहे हैं, इसके अलावा भी तो कोई काम कर सकते थे, कोई काम मिलता नहीं है।
बताइए। कोई काम नहीं है हमारा दूसरा। और रिक्शा चलाते हैं बस।
अच्छा, इसके अलावा रिक्शा भी चलाते हैं।
हाँ।
अच्छा।
वाइफ है ना आपकी, वो क्या करती हैं?
हाँ सब वो वो नहीं है मर चुकी है।
तो आप अकेले हैं, खाना वाना फिर कौन बनाता है?
अकेले वो लड़का है लड़की है।
लड़की है, लड़की कितनी बड़ी है?
लमसम उसका शादी हो गया है।
शादी हो गई है।
हाँ।
अच्छा, तो मतलब आप वहीं पे रहते हैं या अपने घर पे रहते हैं?
ना अपने घर पर रहते हैं।
खुद ही बनाते हैं क्या खाना वाना?
हाँ हाँ।
यहाँ से इतना मेहनत करके जाते होंगे, फिर खाना बनाते होंगे, काफ़ी टफ काम है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ बहुत बहुत दिक्कत बहुत दिक्कत बा।
कल इतनी महंगाई है इस वक्त में, तो आप इसके ऊपर क्या कहेंगे, इस महंगाई के ऊपर?
अरे भाई कोई साधन नहीं मिलता कोई साधन नहीं मिलता है ना ना आवास मिलता है ना कोई हमारे कोई गाड़ी घोड़ा मिलता है क्या करेंगे बताइए।
कोई हाँ।
यही काम नहीं करेंगे हम।
हम्म हम्म।
दूसरा काम मिलेगा नहीं पढ़े लिखे नहीं नौकरी करेंगे हम।
हम्म। मतलब देखिए चचा ने एक बात कहा कि पढ़े लिखे हैं नहीं कि मैं कहीं जा कर के नौकरी करूंगा। कहीं ना कहीं पढ़ाई की, एजुकेशन की जो है अहमियत है यहाँ पे। अगर ये चचा अफसोस कर रहे हैं कि अगर हम पढ़े लिखे होते तो शायद ये काम नहीं करते, है ना, यही कह रहे हैं।
हाँ नहीं नहीं।
एक दिन में कितना ये ईंट तैयार करते हैं?
बहुत होता है छः सौ होता है साढ़े पाँच सौ होता है बस।
हाँ, एक दिन में मतलब फिर यहाँ से कितने रुपए काम करते हैं?
चार सौ।
चार सौ।
हाँ मजदूरी बस।
ओए होए, इतने मेहनत करने के बावजूद भी चार सौ रुपया आपको मिलता है, चार सौ का काम करते हैं।
हाँ चार
और ये जो मट्टी है, इस मट्टी को आप ही तैयार करते हैं?
हाँ हम लोग
इस मट्टी में बालू भी है क्या?
बालू है ये बालू है।
अच्छा, मतलब इस मट्टी के अंदर मिलाया गया है।
नहीं ये जो है मारते तो चल जाता है।
हाँ। अच्छा, साइड से जब मारता, अच्छा अंदर मतलब ये चीज़ नहीं है।
हाँ। हाँ।
इस मट्टी को कौन बनाता है?
हम लोग बनाते हैं।
आप ही लोग बनाते हैं। ये मट्टी मतलब यहीं से खोदते हैं या फिर कहीं बाहर से आता है?
हाँ। नहीं माटी जो बाहर से आता है हम लोग काटते हैं फिर उसको नहीं करते हैं पानी डालते हैं सौ बाल्टी पानी पड़ता है इसमें सौ बाल्टी।
हाँ। अच्छा अच्छा। सौ बाल्टी इतना ही में पानी पड़ता है। ये देखिए जनाब, ये जो मट्टी है, ये इसमें सौ बाल्टी, अंकल बता रहे कि सौ बाल्टी पानी पड़ता है, तब जा कर के ये कहीं ना कहीं बनता है।
हाँ सौ बाल्टी।
तो फिर ये पानी कहाँ से लाते हैं?
ये कुइयाँ है।
अच्छा, यहाँ पे कुआं है, इसी कुएं से लेकर के आते हैं। तो इसका पैसा अलग से मिलता है या उसी में ऐड है?
नहीं सब उसी में है।
बताइए, ये इसी में ऐड है। सौ बाल्टी पानी लेकर के आएंगे, इसको मट्टी को ये बनाएंगे, अच्छे तरीके से तैयार करेंगे और फिर ये ईंट बनाएंगे, उसके बाद फिर जा अच्छा, फिर से इसको मतलब सही भी करना है।
और फिर इसको लाएँगे हम। फिर चटा लगा तभी तो खाली हो तो फिर कल पथेंगे इसको।
हाँ, तो ये मतलब सब मिला विला करके इतना है।
बस बस बस। ऐसा ही।
महंगाई भी अपने चरम सीमे पे है। तो आज के दिन मैं तो ये नहीं दिखाऊंगा कि ईंट कैसे तैयार किया जाता है, लेकिन हाँ, उसकी अहमियत दिखाऊंगा कि जिस घर में आप रहते हैं और जिस घर में आप एसी लगा करके सो रहे होते हैं, उस ईंट के बारे में आपको ज़रूर सोचना चाहिए कि ये ईंट कैसे बनता है, कौन लोग हैं जो बनाते हैं। तो देखिए, ये वही लोग हैं जो ईंट को तैयार करते हैं और बहुत ही कम रुपए में तैयार करते हैं। ये कड़ी धूप, इसी धूप के नीचे ये इस ईंट को तैयार करते हैं। लेकिन इस अहमियत को हम सबको समझनी चाहिए। और।
ऐसे लोगों का सम्मान है जो एक तरीके से हमें साया देते हैं। खुद ये जो है झोपड़ी में रहते हैं लेकिन हमें जो है एसी का कमरा दिलाते हैं। क्या चचा?
हाँ हाँ हाँ।
आपका कौन सा घर है?
हमारा घर उदान टोला है।
ईटी का घर है आपका?
नहीं नहीं खुश है।
फूस आप जो है अंकल मतलब बताइए ये ईंट तैयार करके लोगों को मकान दिला देते हैं। लोग एसी लगाते हैं पंखा लगाते हैं लेकिन आप खुद ही झोपड़ी में रहते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ झोपड़ी ये वाला भी ये वाला भी झोपड़ी है।
बताइए। हाँ इस वक्त भी झोपड़ी है। तो खैर अच्छा लगा बातचीत करके और ये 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 जो पॉलीथीन रखे हैं इसको किस लिए रखे हैं?
धूप लगेगा ना सूख जाएगा वो।
अच्छा ये धूप लगने से ये मट्टी सूख जाएगा तो फिर बनाने में भी दिक्कत होगा।
हाथ।
अच्छा अच्छा हाथ पे ज़रा आएगा। खैर हमने आ, कोशिश की आप लोगों को दिखाने के लिए कैसे ईंट तैयार किया जाता है। यही वो मट्टी है। ये देखिए बाहर से लाया जाता है बता रहे हैं और आ, जिस कुएँ की बातचीत कर रहे थे यही वो कुआँ है जहाँ से पानी निकाल करके लेकर के जाते हैं। ये देख सकते हैं यही वो कुआँ है। इसी कुएँ से पानी निकाल कर लेकर जाते हैं तो फिर आ, उसको तैयार करते हैं और फिर उसके बाद तैयार करने के बाद सूखने के बाद ये देखिए ये जो ईंट है इस ईंट को सही किया गया उसके बाद जो है इसको पकाया जाएगा। पकाने के बाद फिर जो है आ, आप जा कर के अपने घर को बनाते हैं। तो कहीं ना कहीं जो लोग तैयार करते हैं खुद अब झुग्गी में रहते हैं झोपड़ी में रहते हैं लेकिन ये लोग मुहैया करते हैं हम लोगों के लिए या और लोगों के लिए जो अच्छे खासे हैं और घरों में रहते हैं और एसी में रहने की कोशिश करते हैं। बाकी ये हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।